नमस्कार, मैं डॉक्टर Vipin Bansal, vastu consultant. मैं हमेशा ही आप लोगों के लिए vastushastra के साथ साथ अपने अनुभव की जानकारी अपनी हर एक वीडियो में देता रहता हूं और आप अपना कीमती समय निकालकर मेरी वीडियो देखते हैं, उसके लिए मैं आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद करता हूं। आज का जो विषय है वो है व्यक्ति बर्बाद क्यों हो जाता है, उसके पीछे कारण क्या है। आज मैं आपको एक कारण बताना चाहूँगा जिसके कारण व्यक्ति बर्बाद हो जाता है। मैंने बहुत सारे ऐसे लोग देखे हैं जो बर्बादी की स्टेज पर आकर खड़े हो जाते हैं, उसको कहीं से कहीं तक कोई रास्ता नज़र नहीं आता। अपने काम में, अपने एरिए में अच्छे लेवल पर व्यक्ति बैठा है और पता चलता है अचानक वो बर्बाद हो गया। दुनिया भर का कर्ज उस व्यक्ति के सिर चढ़ता चला जाता है और उसे पता ही नहीं चलता कि उसके साथ हो क्या रहा है। ऐसा क्यों होता है? उसके पीछे एक कारण है, वो है नॉर्थ डायरेक्शन, उत्तर दिशा। जब भी जिस भी घर की उत्तर दिशा फर्श के लेवल में ओवर ऊंची हो जाती है, एक फीट, डेढ़ फीट, दो फीट एक्स्ट्रा ऊंची हो जाती है और बाकी का सारा लेवल एक बराबर रहता है, वो घर बर्बादी की स्टेज पर आकर खड़ा हो जाता है। वो व्यक्ति बैंकरप्ट हो जाता है। उसकी जितनी भी प्रॉपर्टी है, चाहे उसका अपना घर है, चाहे उसकी अपनी फैक्ट्री है, चाहे दुकान है, चाहे शोरूम है, वो सारी की सारी प्रॉपर्टी उसकी बिकती चली जाती। सारी प्रॉपर्टी सेल करने के बाद भी उस व्यक्ति का कर्ज नहीं उतरता और वो व्यक्ति बर्बादी की स्टेज पर आकर खड़ा हो जाता है। आपके साथ भी कुछ ऐसा ही हो रहा है और आपको समझ नहीं आ रहा, तो आप अपने घर की नॉर्थ की दिशा को चेक करें। मैंने अपने इन चौबीस सालों में जो अनुभव किया, जो चीज़ें देखी है, जब साइट विजिट पर जाते हैं पता चलता है कि कहाँ पर क्या हुआ। जिस घर का नॉर्थ का भाग फर्श के लेवल में एक फीट, डेढ़ फीट, दो फीट ऊंचा हो जाता है तो वो घर बर्बादी की ओर चला जाता है। एक दिन स्टेज ऐसी आती है कि वो बर्बाद हो जाता है। उसमें चाहे उसके तीन साल लगे, छः साल लगे या नौ साल लगे, वो बर्बाद होकर खड़ा हो जाता है और उसको पता भी नहीं चलता कि उसके साथ हुआ क्या। आपके साथ ऐसा हो रहा है कि काम भी बढ़िया है, सारी चीज़ें बढ़िया है, लेकिन पैसे का पता नहीं चल रहा कि पैसा कहाँ जा रहा है और दिन प्रतिदिन कर्ज बढ़ रहा है, तो मैं आपको कहूँगा कि आप अपने घर के नॉर्थ के भाग को चेक करें। आपके घर का नॉर्थ का भाग फर्श के लेवल में ऊंचा है तो आप उस फर्श को नीचा कराएं।
या पूरे घर के फर्श के लेवल को ऊंचा करें। कुल मिला के नॉर्थ का फर्श का लेवल नीचा होना चाहिए। यदि आप ऐसा करते हैं तो मेरा अपना ये मानना है कि आपके यहाँ जो समस्याएं चल रही है, जो पैसे से संबंधित दिक्कत चल रही है, काम भी बहुत बढ़िया है, काम की कोई कमी नहीं है, मार्केट में नाम भी अच्छा है, लेकिन फिर भी कर्ज चढ़ रहा है और आपको पता नहीं चल रहा, तो आप अपने घर की उत्तर दिशा को नीचे करेंगे तो आपकी सारी समस्याएं धीरे धीरे करके दूर होती चली जाएगी और आप अपने अच्छे लेवल पर मार्केट में, समाज में बैठे रहेंगे। मैं हमेशा ही आप लोगों के लिए वास्तुशास्त्र के साथ साथ अपने अनुभव की जानकारी देता रहता हूँ। मेरे द्वारा इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी तो आप मेरी इस वीडियो को लाइक भी करें और मेरी इस वीडियो को अपने फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर भी ज़रूर करें। आप मेरी और भी वीडियो देखना चाहते हैं तो आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि मेरे आने वाली जितनी भी नई वीडियो है उनकी नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहे। और मैंने अपने यूट्यूब चैनल पर 325 प्लस वीडियो अपलोड की हुई है, आप मेरी वो सभी वीडियो देखकर भी अपनी समस्याओं का समाधान कर सकते हैं। आप सभी अपना कीमती समय निकालकर मेरी वीडियो देखते हैं, उसके लिए मैं आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद करता हूं। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।